राम राम। कई बार व्यक्ति में किसी तरह की भी कोई कमी नहीं होती, क्षमताएं भरपूर होती है, काबिलियत पूरी होती है, लेकिन जब उस चीज को परफॉर्म करने का वक्त आता है उस समय आत्मबल की कमी के कारण या मन की कमजोरी के कारण व्यक्ति हार जाता है और जिसमें वो कुशल है उसमें भी अच्छे परिणाम हासिल नहीं कर पाता। तो आज इसी कमजोरी को दूर करने के लिए मैं आपको कुछ एक उपाय बताने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। देखिए, मन के जीते जीत, मन के हारे हार, ये बात आपने खूब सुनी होगी। तो यहां पर यह सच्चाई है। अगर आपका मन मजबूत होना तो हर कार्य को आप कर सकते हैं। अब क्या करना है, अगर आपका मन डगमगा जाता है किसी भी निर्णय को लेने में और confidence की कमी आ जाती है तो दूध में, मिट्टी के कुल्हड़ में दूध भरें गाय का, उसमें शहद डालें। डालने के बाद भगवान विष्णु जी को अर्पण करें। ये आप किस दिन कर सकते हैं? सोमवार के दिन, रविवार के दिन, मंगलवार के दिन, इनमें से कोई भी दिन चुन के आप भगवान विष्णु जी को ये दूध अर्पण करके आए। ये उपाय कितनी बार करें? देखिए, अगर आपके पास समय की किसी प्रकार की कमी नहीं है और श्रद्धा भाव पूरा है तो मैं ये कहूंगा 43 डे लगातार करिए। अगर समय की कमी है तो 21 दिन भी चुन सकते हैं, 11 दिन भी चुन सकते हैं। देखिए, अगला जो उपाय है वो है बुध ग्रह का। बुध ग्रह का संबंध सीधा बुद्धि से है, तो बुद्धि के बगैर तो आप में अगर confidence भी हो ना तो वो भी कई बार मूर्खतापूर्ण हरकत में बदल जाता है। तो हमें बुद्धि का साथ भी चाहिए। तो बुद्धि का साथ प्राप्त करने के लिए मंगलवार के दिन, है ना, मंगलवार के दिन माता दुर्गा जी को नारियल चढ़ाना शुरू कर दें। इससे क्या होगा, आपके अंदर confidence की कमी नहीं रहेगी और आपकी बुद्धि भी आपका साथ देगी। अब देखिए, अगर आप शहद का उपाय मंगलवार कर रहे हैं तो उससे अगले मंगलवार नारियल चढ़ाइएगा, दोनों चीजें साथ में नहीं जोड़नी है। और यहां पर चाहे कोई विद्यार्थी हो, चाहे कोई इंटरव्यू देने जा रहा हो, चाहे किसी ने अपनी प्रेजेंटेशन देनी हो, वह घबरा जाता है कई बार इन चीजों से, क्योंकि यहां पर कंपटीशन होता है, यहां पर प्रतियोगिता होती है, जो अच्छा परफॉर्म करता है वही आगे बढ़ता है। तो ये उपाय करने से आपकी उस परफॉर्मेंस में बहुत अच्छा फर्क पड़ता है और आप कई चीजें जो अनुभव करते हैं आपको अच्छे परिणाम नहीं दे रही, वो भी अच्छे परिणाम देने लग पड़ती है। मनोबल की कमी के कारण और आत्मबल की कमी के कारण और बुद्धिमत्ता के कहीं ना कहीं कमजोर होने के कारण वह मजबूत हो जाती है और आप अपने हक को प्राप्त कर लेते हैं, आप अपने राइट को प्राप्त कर लेते हैं। तो ऐसा करने से आपको माता रानी की कृपा से लाभ होगा। उपाय करके देखें। जय माता दी।